दोस्तों नमस्कार, मैं हूं विनीता यादव। आज जो तस्वीर सामने निकल के आई है, वाकई में आज वो इतिहास में दर्ज हो जाएगी। यूं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये कह दिया अपने भाषण में चुनाव के परिणाम आने के बाद कि ये इतिहास का अभूतपूर्व दिन है, लेकिन मोदी जी ये तो बता दीजिए पूरी तरह से ये अभूतपूर्व दिन कैसे है, क्योंकि ये शब्द आपके हिस्से में तो नहीं आ रहे हैं, ये शब्द तो विपक्ष के हिस्से में जा रहे हैं, ये शब्द उन पर ज्यादा आज सूट कर रहे हैं। मोदी जी इस वक्त तीसरी बार अपनी सरकार बनाने की बात पर पीठ तो थपथपा रहे हैं, लेकिन ये नहीं बता रहे हैं कि किस तरह से सरकार बाल बाल बचते हुए बन रही है। ये जो स्थिति आकर के आज पैदा हुई है, ये मोदी लहर तो कतई नहीं थी, डाउन चला गया पूरा मामला। उसके अलावा मोदी जी किसी भी तरह से इस बार किसी पर ठीकरा फोड़ नहीं सकते हैं, शायद इसी वजह से इसे अभूतपूर्व दिन बता रहे हैं। अभी भी वो अपनी पीठ थपथपा रहे हैं। इस बार चुनाव में जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अजीब अजीब सी बातें कर रहे थे, उससे अंदाजा आपको और हमें हो जाना चाहिए था, और हुआ भी था कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऐसे बिहेव कर रहे हैं जो कि कभी पहले नहीं किया। अचानक उन्हें इस तरह से क्या हो गया था, उन्हें पता था, उन्हें जानकारी मिल चुकी थी, उन्हें सर्वे में जानकारी मिल चुकी थी कि इस बार बीजेपी इस तरह से धराशायी हो रही है, बाल बाल बची है यहां पर अभी बीजेपी। देखना यह होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी को छोड़ते हैं कि नहीं। अब यहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक और चेहरा सामने निकल कर आएगा जो कि कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं होगा। कुर्सी तो छोड़नी पड़ेगी ना, उनको लगातार लत पड़ चुकी है कुर्सी पर रहने की। तीन बार मुख्यमंत्री और दो बार प्रधानमंत्री, कुर्सी के बगैर उनके लिए काम करना बहुत मुश्किल हो जाने वाला है। ऐसे में नरेंद्र मोदी ये सोच रहे हैं कि अभी भी सरकार बना के पहले वाले जलवे की तरह रह सकेंगे। इस बार प्रधानमंत्री बने अगर नरेंद्र मोदी तो ये मानकर चलिए कि उनके लिए एक कदम चलना भी मुश्किल होगा। इस बार वो राजनीति का असल रूप देखने जा रहे हैं। अभी तक उनकी कुंडली वाकई में उनका साथ दे रही थी, लेकिन अब वो उस वाले पथ पर चल पड़े हैं जहां पर अक्सर एक संघर्षशील नेता चलता है। जिस उम्र में रिटायर होने वाले थे उस उम्र में आकर वो फंस गए हैं राजनीति में, और इस तरह से फंस गए हैं कि अब समझ नहीं पा रहे हैं कि इसका ठीकरा वो किसके सर फोड़े। अब अपना वारिस उन्हें चुनना ही पड़ेगा और वो चुन भी लेंगे लगता है, क्योंकि ऐसी परिस्थितियों में जब उनका कोई वारिस बनना ही नहीं चाहेगा तो किसी को तो वो चुन ही लेंगे। क्योंकि तस्वीर इस तरह से सामने निकल के आ रही है कि अमित शाह के लिए भी उनकी खीर में नमक गिर गया है, कुछ ऐसा समझ में आ रहा है। क्योंकि अमित शाह जो ये सोच रहे थे कि योगी आदित्यनाथ को रास्ते से हटाकर वो खुद प्रधानमंत्री पद के दावेदार बन जाएंगे, मोदी के वारिस बन जाएंगे, वहां पर आज योगी आदित्यनाथ ने उनकी खीर में नमक डाल दिया।
उत्तर प्रदेश में इतनी बुरी तरह से मुंह देखना पड़ रहा है उन्हें अपनी हार का कि समझ नहीं आ रहा कि आखिर करे तो क्या, काटो तो खून नहीं जैसी स्थिति में बैठी है इस वक्त भाजपा। लगातार उनकी सबसे फेवरेट स्मृति ईरानी भी अपनी सीट खो बैठी है। पिछली बार जीत कर भी हार गई थी और इस बार वाकई में हार गई है। इस तरह की परिस्थिति सामने है। स्मृति ईरानी अपनी हार स्वीकार कर चुकी है, करे भी तो क्यों ना, क्योंकि उन्हें जीता हुआ मानेगा कौन, चुनाव आयोग तो माने, मानेगा नहीं। उन्होंने ये सर्टिफिकेट किशोरी लाल शर्मा को दे दिया जो राहुल गांधी के पीए रहे। राहुल गांधी ने भी यहाँ पर जबरदस्त खेल खेला। उन्होंने अमेठी से खेलना इसलिए स्वीकार नहीं किया क्योंकि वो जानते थे कि इस बार स्मृति ईरानी का बैक पैक होना तय है। ऐसे वक्त में उन्होंने अपने पीए को आगे कर दिया और उसके बाद उनको जीत दर्ज कराकर स्मृति ईरानी को आईना दिखा दिया। और खुद राहुल गांधी रायबरेली से अच्छा दावा ठोक करके अच्छी जीत के साथ दर्ज करा चुके हैं। यहां पर अगर बात करें अखिलेश यादव की, जिन्होंने बम्पर काम कर दिखाया है। अखिलेश यादव इस पूरे शो के शो स्टॉपर होकर उभरे हैं। अखिलेश यादव ने यहां पर वो किया है जो राहुल गांधी भी ना कर पाए। लेकिन सवाल ये है कि ये सब करते करते आमने सामने की टक्कर पे आकर के बैठ गया है सब कुछ। और ये टक्कर जो है ये बता रही है कि अब सभी पॉलिटिकल पार्टियां अपनी कमर कस रही हैं। राजनीति का मैदान सबके लिए खुला हुआ है। जनता ने इस वक्त सबको मौका दे दिया है। मोदी को मौका दिया है कि तरीके से चले, वहीं पर विपक्ष को मौका दिया है कि अब तुम्हारी बारी हो सकती है। इस तरह की तस्वीर यहां पर लाकर खड़ी कर दी गई है। आप ये मानकर चलिए कि पूरी तस्वीर इतनी खूबसूरत है जिसमें सबसे बड़ी जीत अगर आज किसी की है, भले ही सीटें आपस में आमने सामने आ गई हैं, मामला फंसता हुआ दिख रहा है कि आखिर कौन सरकार बनाएगा। कुल मिलाकर नीतीश कुमार का अब रोल यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। नीतीश कुमार जो कि पहले ही बीजेपी के पाले में जा चुके हैं, अब एक बार फिर से वापसी आने की तैयारी कर रहे हैं। नीतीश कुमार यहां पर वापस आने के लिए अपने तेवर भी बीजेपी को दिखा चुके हैं। बड़ी बात यहां पर देखने वाली ये है कि नीतीश कुमार इस वक्त वापसी आने के लिए जो तेवर दिखा रहे हैं वो है बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी को। उनका फोन भी नहीं लिया, उनके लिए वो व्यस्त हो गए और राहुल गांधी से मिलने का टाइम दे दिया। कल राहुल गांधी से जब वो मिलेंगे तो ये बता देंगे कि भाई अब वो आगे क्या करने वाले हैं। नीतीश कुमार को दोनों तरफ से उप प्रधानमंत्री पद का ऑफर मिल चुका है। जिस जेडीयू को ये समझा जा रहा था कि वो शायद अब घटने की तरफ जा सकती है, लोगों ने उसे अभी भी हाथों हाथ लिया है। इन सबके बीच में नीतीश कुमार इस वक्त एक ऐसे जिन बनकर निकले हैं जिसका किसी को अंदाजा नहीं था कि इस चिराग में जिन की अभी मौजूदगी बची होगी। यहां पर नीतीश कुमार ने अब वो ही तैयारी कर ली है कि उप प्रधानमंत्री के तौर पर नीतीश कुमार काबिज हो जाएंगे, चाहे बात एनडीए की हो चाहे बात इंडिया की हो, उनके दोनों हाथों में इस वक्त लड्डू है। Nitish Kumar की राजनीति की तो ये बात है। वहीं पर तेजस्वी यादव, उन्होंने भी अपना खाता खोला है वहां पर बिहार में, लेकिन सबसे बड़ी यहां पर जिसके लिए ये जीत मानी जाएगी और जिनके लिए इतनी सीटें लाना वाकई में आगे राज्य के चुनाव में और ज्यादा बढ़त पैदा कर सकता है, तो वो हैं अखिलेश यादव।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको।